नमस्कार, ये Dharma Rahasya है और मैं DR.RAJEEV NISPRIH आपसे बात कर रहा हूं अपने चैनल Dharma Rahasya with DR.RAJEEV NISPRIH के माध्यम से। एक नया वीडियो सिद्धिकुंजिका स्तोत्र रहस्य के ऊपर। इस वीडियो में मैं आपसे सिद्धिकुंजिका स्तोत्र के कुछ रहस्य और कुछ अनसुलझे प्रश्न आपको बताने जा रहा हूं। उम्मीद है अगर आप इस प्रयोग को करते हैं तो आपको निश्चित रूप से अपने जीवन में अनेकों सफलताएं मिलेंगी। पहली बात तो यह है कि सिद्धिकुंजिका स्तोत्र भगवान शिव का माँ पार्वती को दिया गया मंत्र है और ये उन्होंने माँ पार्वती से कहा है कि ये मंत्र उतना ही गुप्त रहना चाहिए जितना मनुष्य अपने गुप्त अंगों को गुप्त करके रखता है, छुपा कर रखता है, उसी प्रकार ये मंत्र भी गुप्त रहना चाहिए और हर किसी को इसके प्रयोग की विधि नहीं देनी चाहिए। गुरुमुख से ये प्राप्त होता है और वहीं से भी ये फलित ही होता है। आप इसको अगर आप स्वयं सिद्ध करना चाहें तो बहुत अधिक श्रम की, बहुत अधिक चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी जो हो सकता है कि आप ना भी कर पाएं। तो इसमें आप ये समझ लें कि इसमें कई सारे मंत्र ऐसे हैं जो पूरे अगर आप सिद्धिकुंजिका स्तोत्र को ना भी करना चाहें तो वो मंत्र भी अपने आप में बहुत अधिक फल देने वाले हैं। जैसे इसके अंदर नवार्ण मंत्र छिपा हुआ है, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाई विच्चे। ओम लगाने की भी आवश्यकता नहीं है क्योंकि एम महासरस्वती जी का मंत्र है, ह्रीं महालक्ष्मी जी का मंत्र है, क्लीं महाकाली जी का मंत्र है। तो एम ह्रीं क्लीं चामुंडाई विच्चे केवल इतना भी आप प्रयोग में ला सकते हैं। अगर इस प्रयोग को, इस मंत्र के प्रयोग को अगर आप एक माला, तीन माला, पांच माला, ग्यारह माला, इक्कीस माला जितना आप करते हैं, कमल गट्टे की माला से कर सकते हैं, रुद्राक्ष की माला से कर सकते हैं, तो ये आप जो भाव लेकर के इसको करते हैं वही चीज़ आपके अंदर जागृत होने लगती है। दूसरा जो एक बहुत महत्वपूर्ण मंत्र है वो है ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाई विच्चे, ओम ग्लौम होम क्लीं जूम से ज्वाले ज्वाले ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाई विच्चे ज्वल हमसम लम क्षम फट स्वाहा। ये मंत्र भी इसी में ही निहित है। यदि आप इस मंत्र को पाँच, ग्यारह, इक्कीस माला रुद्राक्ष से या कमलगट्टे की माला से करते हैं, जो भाव लेकर करते हैं, सिद्धि के लिए करते हैं तो सिद्धि प्राप्त होगी, धन के लिए करते हैं तो धन प्राप्त होगा, और मारण मोहन वशीकरण स्तंभ और उच्चाटन इन सब के लिए करते हैं तो ये भी आपको प्राप्त होते हैं। लेकिन इस मंत्र की या इस पूरे ही सिद्ध कुंजिका स्तोत्र की एक विशेषता कहें या एक शर्त कहें, वो ये है कि आपका जो घट है, यानी घट यानी आपका शरीर, आपका मस्तिष्क, वो कलश से भरा हुआ नहीं होना चाहिए, वो दुर्भावना से भरा हुआ नहीं होना चाहिए, आपकी आंख में कोई गंदगी नहीं होनी चाहिए। आप इस मंत्र से प्राप्त सिद्धियों को दुरुपयोग करने के आदि या उनकी आवश्यकता आपको अनुभव नहीं होनी चाहिए कि अब तो इस मंत्र से मैं कुछ भी प्राप्त कर सकता हूँ। इसलिए ये कीलकित किए गए हैं मंत्र, जिससे कि कोई भी इसे पढ़ करके और सहज ही इसे प्राप्त करके इसका दुरुपयोग न कर सके। तो दूसरा जो मंत्र मैंने आपको बताया वो ये है। इसका भी अगर आप उचित मात्रा में गुरुमुख से लेकर के जप करते हैं तो आपको निर्धारित वस्तुएं जो इससे प्राप्त हो सकती हैं वो सभी आपको प्राप्त की जा, आप प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद ये पूरा ही मंत्र है सिद्धिकुंजिका स्तोत्र, जो दुर्गा सप्तशती पुस्तक के अंत में दिया गया है। इस मंत्र को अगर आप पूरा ही करते हैं, और इसमें भी एक समय का विधान है, अगर आप इसे आठ से ग्यारह बजे के बीच में करते हैं तो आप इससे सांसारिक सुखों की उपलब्धि आपको हो सकती है। और अगर आप इसे ग्यारह बजे के बाद करते हैं, रात्रि के अंतिम प्रहर में करते हैं, तीसरे प्रहर के बाद करते हैं, तो भी आप इससे सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं। आपको सिद्धि प्राप्त अगर करनी है तो इसका प्रयोग आपको जो है वो रात्रि काल में ग्यारह बजे के बाद आप इसे कर सकते हैं। और इसकी जप संख्या जो है वो ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, एक सौ एक माला पूरी कर सकते हैं आप इसमें। तो इतनी मालाएं अगर आप करते हैं एक आसन पर बैठ करके, आप सरसों के तेल का दीपक जला के कर सकते हैं, घी का दीपक जला कर सकते हैं। जिस प्रकार के आप भाव लेकर करते हैं उसी प्रकार का दीपक, उसी प्रकार का आपको उपयोग साधनों का करना पड़ता है और माँ भगवती का ध्यान करना पड़ता है। इससे पहले श्री महागणेश का स्तवन करें, उनका ध्यान करें ओम गं गणपतये नमः से। इसके बाद भगवान शिव का स्तवन का ध्यान करें ओम नमः शिवाय से। इसके पश्चात आप बटुक भैरवनाथ जी का भी स्मरण कर सकते हैं। इसमें अगर उनका स्मरण करते हैं तो ये भी आपके लिए बहुत शुभकारी रहता है।
ये भगवान शिव का बाल रूप है बटुकनाथ जी महाराज, तो उनका मंत्र भी आप इसमें जाप कर सकते हैं। उनके मंत्र का मैं आपको एक अलग से वीडियो भी बना दूंगा, अगर आप चाहेंगे कि उनकी आराधना किस प्रकार से की जाए। तो बाल रूप है उनका, तो भैरवनाथ जी का वो मंत्र है, ठीक है ना। तो उस उनका भी आप स्मरण करके और इसके बाद फिर आप इनमें से नवार्ण मंत्र का या दूसरे वाले मंत्र का या पूरे सिद्धिकुंजिका स्तोत्र का आप जप कर सकते हैं और मनवांछित फल को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन शर्त वही है कि आपको अपने मन से समस्त नकारात्मक विचारों को, नकारात्मक ऊर्जाओं को बाहर निकाल के फेंकना होगा, क्योंकि जो घट है आपके भीतर का जो घट है, अगर इसमें आकाश आपका स्वच्छ नहीं होगा तब तक ये मंत्र कोई काम नहीं करते और ये फिर आपको नुकसान ही पहुंचा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। लगातार देख रही, देखते रहिए Dharma Rahasya with DR.RajeevNisprih। अगले वीडियो में फिर से आपसे दोबारा मिलूंगा किसी और दूसरे विषय पर। अगर आपको कोई प्रश्न है तो आप व्हाट्सएप के माध्यम से, फ़ोन के माध्यम से मुझसे सीधे पूछ सकते हैं। Nine eight seven zero seven four one six seven five ये नंबर है मेरा, व्हाट्सएप नंबर भी है, कॉलिंग नंबर भी है। हर वीडियो पर इस नंबर को मैं देता हूँ, तो आप इससे लगातार जुड़े रहिए Dharma Rahasya with DR.RajeevNisprih से। नमस्कार, शुभ रात्रि।